बात करते हैं अब प्योर रोलिंग की कैसा फिनोमेना है या इसमें क्या होता है इसको हम समझने की कोशिश करते हैं तो अगर हम कोई एक रोटेटिंग बाडी लें और इसको जमीन फेक दें सिर्फ अरसी पे ट्रांसलेशन वेलोसिटी देकर अगर हम जमीन पे उसे फेक दूँ तो हम एक्सपिरियंस करेंगे कि वो बाडी सीधे जमीन पे घिसते हुए नहीं चलती है वो जमीन पे गिरने के बाद थोड़ी देर में रोटेट करते हुए जाती है ऐसा कोई फिर्वन हमने नहीं देखा होगा जैनल लाइफ में कि हम किसी गोल या किसी रोटेटिंग बाडी को हम जमीन फेके हैं और रोटेट ना करें वो सीधे चली जाए में नहीं होता है कफी रह रह तो होता क्या है हमने तो उसे टर्सलेशन या सदेए हमने उसके आगे की थर व्रकन चु नहीं है तो क्या होता है क्यों यह मॉड्र करने लगता ऊसी चीज़ को हम сторону सबस्जाएं तो जब हम इसको मान लोगी हमने किसी सर्फिस पे से फेका तो अगर वो सर्फिस रॉफ है अगर वो सर्फिस रॉफ है तो वो रॉफ सर्फिस उस पे कुछ फ्रिक्शन लगाएगा उस पे कुछ फ्रिक्शन लगाएगा और अगर यह velocity V के साथ move कर रहा है अगर यह velocity V के साथ move कर रहा है तो इसकी velocity को वो decrease करेगा और इस point of contact velocity को decrease करते करते वो इसको 0 पर ला देगा यह velocity जो है point of contact की velocity in the eye 0 हो जाएगी अब होगा क्या चाब friction इदर लगेगा तो यह body कुछ इस तरफ ऐसे omega के साथ rotate करना सुरू करेगी जैसे जैसे body आगे बढ़ेगी V कम होता जाएगा omega बढ़ता जाएगा omega बढ़ता जाएगा तो इस point पर एक time आएगा जब मालों कि पहले तो इसकी velocity V not की बाद में इसकी velocity घटकर V हो गई तो जब इसकी velocity घटकर V हो गई तो यहाँ पर इस friction के कार इस point of contact की velocity एक समय पर जाकर zero हो जाएगा उस समय हम कहेंगे कि यह जो V है यह r omega यानि कि यहाँ पर जो velocity लगेगी r omega और इस तरफ जिस तर यह move कर रहा है यह V होगी जब घटकर V not से घटकर V हो जाएगी तो यहाँ पर point of contact की velocity जब zero हो जाएगी तब हम कहेंगे कि वो situation pure rolling का है repeat करता हूँ यहाँ पर धीरे धीरे इस point की velocity friction की current decrease करेगी यहाँ पर frictional force लग रहा है और यह पूरी body omega के साथ rotate करना शुरू होगी यह omega बढ़ता जाएगा और यह कम होता जाएगा एंड में मान लेते हैं अगर यह पहले omega naughty रहा हो सुरू में omega naught रहा हो omega बढ़ेगा v घटेगा omega बढ़ेगा v घटेगा क्योंकि v जो है आगे की तरफ act करेगा omega जो है पीछे की तरफ act करेगा v जो है आगे की तरफ act करेगा omega जो है पीछे की तरफ act करेगा तो net velocity point of contact के अगर मैं इसका नाम दूँ point of contact P यहाँ पे इसका नाम दिया P तो when the velocity of point of contact becomes zero then we can say that the body has come into pure roll तो इस जब velocity point of contact की zero होगी we can say that the body is in pure rolling तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह है कि यहाँ पर अगर आप देखें तो impact किस force का है जिसने इस body को pure rolling में ले आया pure rolling में क्यों आया क्योंकि इसके point of contact की velocity zero होगी पहले तो point of contact velocity zero नहीं थे पहले तो यह वी नॉट से चल रहा थे omega friction लगना सुरू हुआ omega नॉट आया दिये दिरे omega बढ़ता रहा वी नॉट कम होता रहा क्यों कम होता रहा क्योंकि friction act करता रहा तो friction force ही वो force है जो एक body को pure rolling में लाता है और pure rolling का मतलब है कि point of contact की velocity zero हो तो हम कह सकते हैं कि उस समय V is equal to r omega 95 या 90% केसे पे तो इस सही रहता है कुछ एकाथ केसे हैं जहां पर यह V is equal to r omega नहीं अप्लाई होता है वहां पर हमें कुछ और दंग से सोचना होता है तो फिर से एक बार अगर इसे explain करें तो एक body है हमने उसे surface से फेका कुछ velocity V naught के साथ उस पे friction act करना शुरू हुआ friction के कान एक force पीछे लगी omega naught जेनरेट हुआ देर देर omega naught बढ़ता रहा V naught घरता रहा घरता घरते जब इस point की velocity इस point की जो surface के contact में जहां पर friction लग रहा है उस point की net velocity 0 हो जाएगी तब हम कहेंगे की body pure rolling में है यहां पर V आगे की तरफ act कर रहा है और r omega जो है पीछे की तरफ act कर रहा है और net velocity इसलिए दोनों की 0 हो जा रहा है और इस कारण यह जो है pure rolling में आ गया तो यहां हमने बात की अभी velocity की अब हम बात करते हैं acceleration की अब हम बात करते हैं acceleration की तो अगर यहां पर अब हम मान लेते हैं की pure rolling हो रही है ठीक है pure rolling हो रही है तो यह जो rotating body है कुछ इस तरह से rotate कर रहा है इसके पास कौन कौन से acceleration होगे एक तो ओमेगा चेंज हो रहा था एक तो ओमेगा चेंज हो रहा था तो इसके पास एक एक्सेलरेशन इसके पास होगा टेंजेनिशेल दूसरा इसके पास एक एक्सेलरेशन होगा सेंकिलयूब इसके कारण और तीसरा यह जो विल्उसिटी से चल रहा है उसके कारण वी एकस्सीलरेशन होगा छीक है तो यह तीन jean तो है लिए अब कोश्चन आता है कि इसी कंडिशन किया है। है तो कंडिशन यह है कि पॉइंट मेगा है तो फ्यां economist कॉंडों पन। निट एक्डिछ यह यह तो अगय के लगएगा ये अ और यहां पर यह ए टी लगेगा वी की कारण यहां पर तो यहां पर जो यह acceleration होगा इस acceleration की value जो होती है ठीक है इस acceleration की value होती है वो होती है आर अलफा और यह ए तो net tangential acceleration zero होना चाहिए point of contact का अगर body pure rolling है मैंने यह नहीं कहा कि total acceleration zero होना चाहिए net tangential acceleration जीरो होना चाहिए अगर body को pure rolling में लाना है तो तो क्या मतलब कि total acceleration zero नहीं होगा या total acceleration zero नहीं होगा तो कौन सा acceleration यहां एक्ट करेगा यहां पर जो एक्ट करेगा वो करेगा centripetal acceleration यह x a is equal to r alpha तो रहेगा ही पर centripetal acceleration हमेंसा act करेगा क्योंकि इस पर नेट velocity जीरो है तो फिर आगे कैसे बढ़ रहा है question तो यही है यह आगे कैसे बढ़ रहा है जब यहां पर नेट velocity जीरो है तो यह जो point है इस acceleration कारण ऊपर उठेगा फिर दूसरा point आएगा इसकी velocity जीरो होगी वो इस acceleration कारण ऊपर उठेगा फिर तीसरा point आएगा उसकी velocity भी जीरो हो जाएगी लेकिन वो इस acceleration कारण ऊपर उठ जाएगा तो उपर उठने की प्रकिरिया जो है कौन help करता है वो करता है centripetal acceleration यही हो एक्सेलेशन जिसके बॉड़ी मूफ कर पाती है तो उपर की तरफ उठता है बाकी यहां पर tangential acceleration 0 होगा centripetal acceleration 0 नहीं होगा और जिसके कारण यह बॉड़ी मूफ कर पाएगी तो यहां पर हमें यह ध्यान अखना है यहां फिर हम भी कह सकते हैं कि alpha is equal to ayr भी कह सकते हैं so a is the acceleration due to translation motion r alpha is the acceleration due to rotational motion and these should be equal to put the or to bring the body in the pure rolling so the body is in pure rolling and that's why it is having a zero velocity at the point of contact तो यहां पर हमने यह चीज़े डिसकर्ट कर लिए अब हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं question से कि कैसे अप्लाईगी यह अफ्ति है pure rolling तो कुछ question को देखते हैं एक जेई का question है question यह एक if the body is rolling without sleeping इसका मतलब भी pure rolling ही होता is rolling without sleeping if the body is rolling without sleeping तो उसका निशन में क्या होगा यह एक body है ठीक है यह है point C यह है point B और यहां पर जो contact और पॉइंट है यह है point A ठीक है तो यहां पर जो options हमें दे रखे हैं यह है V C minus VA फिर V C minus V B C में भी वे C minus V B यहां पर mod है और D में भी V C minus तो यह तो पहली करने से नहीं, यहाँ पर इसने पूछा है कि VC-VB जो है, वो क्या VA-VB के बराबर है 2 into ऐसे ही VC-VB क्या 2 into VB-VA के बराबर है फिर VC-VB क्या 2 into mod of VA-VB के बराबर है और उस तरह से यहाँ पर 4VB के बराबर है ठीक है, तो यह condition हमें दे रखिये और यह body जो move कर रही है वो velocity V से move कर रही है ध्यान देनी की बाता, अगर एक pure rolling है तो V is equal to R omega, यानि कि VA जो होगा, वो 0 होगा ठीक है, अब यहाँ पर देखो तो R omega की direction भी इसी तरफ होगी और V की direction भी ही होगी तो मैं यह कह सकता हूँ कि R omega तो यहाँ पर VC is equal to हो जाएगा R omega plus V, और R omega जो है वो V के ही बराबर है तो यहाँ से मैं यह कह सकता हूँ कि VC is equal to 2V, वहीं VB is equal to V तो अब बात करते हैं पहले option की VC minus VA तो VC minus VA की अगर मैं बात करूँ तो यह हो जाएगा 2V minus 0 तो यहाँ जाएगा 2V VC minus V आजाएगा 2V और VA minus VC अगर मैं बात करूँ तो यह 0 minus V into 2 और यहाँ जाएगा minus 2V तो हम देख सकते हैं यह दोने equal नहीं हाला कि magnitude में equal है लेकिन values या direction में equal नहीं वो plus 2V आया है और दूसरा वाला minus 2V आया है तो यह वाली बात तो इसमें wrong हो जाती है तो पहला option तो सही नहीं है अब दूसरे option की बात करते हैं तो दूसरे option की अगर हम बात करों तो VC minus VB तो VC क्या है V, 2V दूसरे option की बात करों तो VC minus VB के अगर हम बात करों तो 2V minus V यहाँ से ही आ गया V ठीके और VC minus VB यहाँ पर अगर हम बात करों 2 into VB minus VE तो यह भी साथ equal नहीं है अगर मैं कहो 2 x VB-VA, साथ यहां पर यह 2 नहीं है, शिर्फ VB-VA है, तो इस चीज को हम ध्यान रखेंगे, यह 2 नहीं है, तो यहां पर भी यह V-0, यह भी आ जाएगा V, तो यह वाला option इसलिए सही होगा, अब आते हैं, तीसरे option को चेक करते हैं, इसी दरह से, तो अगर मैं तीसरे option की बात करूँ, तो यहां पर mod लगा रखा है, VC-VB, तो अगर मैं mod लगा के VC-VB निकालू, तो यह आ जाएगा, 2V-V, यानिके simply mod of V, अगर मैं इसकी बात करूँ, तो यहां पर, again, 2 लगा रखा है, तो 2 of mod of VA-VB, ठीक है, तो VA-V, VA0 है, VB, जो है VA mod करेंगे, तो यह आ जाएगा 2V, तो यानिके यह option भी गलत हो जाता है, और इसको तो हम simply कहीं सकते हैं, कि 2V-V, हमें V देगा, जबकि यहां पर option 4 है, तो यह भी गलत हो जाता है, तो यह सभी option गलत होते हैं, only and only option B is the right answer of this question तो अब आगे बढ़ते हैं, और एक और अच्छा सा question लेते हैं, प्योर रोलेता है, तो question कुछ ऐसा है कि मान लेते हैं कोई एक जिसक है, और हमने इसे जमीन पे फेक दी, और इसको velocity हमने दे दी, V not कि, ठीक है, शुरॉत में, आप जैसे हमने इसे जमीन फेका, friction act करना शुरू हो, और act करते करते friction इसको प्योर रोलिंग में ले आया, तो हमें बताना है कि जब प्योर रोलिंग में आता है, तो इसकी velocity V कितनी ठीक है, तो यह प्योर रोलिंग में आ गया, अब इसकी velocity V होगा, अब इसका radius R है, तो समझते हैं कि इस question को हम solve कैसे करेंगे, ठीक है, यह अच्छा question है, तो यह आगे की तरफ जाने, friction इसकी तरफ पीछे की तरफ ऐसे act करेंगे, ठीक है, तो friction, यह आगे की तरफ जाने, friction पीछे की तरफ ऐसे act करेंगे, तो friction force will be equal to minus mu mg, अगर हम इसका mass m कहा दूए, यह एक disk है, इसका ध्यान लगना है, यह एक disk है, ठीक है, तो यह हो गया, अब friction force ही इसको acceleration दे रहा है, तो ma is equal to minus mu mg, और m से m cancel हो जाएगा, तो a is equal to mu into g, ठीक है, अब हम first equation of motion लगाएगे, तो final velocity v हो गई है, initial velocity v naught है, तो मैं यह कह सकता हूँ, v is equal to v naught plus a, और हम कहते हैं कि इसने यहां से यहां तक, v naught से v तक जाने के लिए, तो time लिया, वो t लिया, तो वो हो गया t, तो यहां से v is equal to v naught, और acceleration की value अगर हम put कर देंगे, तो यह mu into g into t हो जाएगा, इसको कहते हैं हम equation 1, इसको कह लेते है equation 2, अब आगे बढ़ते हैं, अब क्या है कि अभी तक हमने जो equation लगाई, वो translation की लगाएगा, अब rotation की लगाते हैं, तो torque produce होगा, torque produce होगा, तो उसका acceleration होगा, I alpha, ठीक है, अब torque produce को को कौन कर रहा है, frictional force, तो frictional force ही torque produce कर रहा है, into perpendicular distance, तो यह हो गया, fr, और यहां से अगर मैं इसकी value लिखूं, for disk, I की value, so mr square by, moment of inertia, जो disk का होता है, mr square by 2 है, अब friction force की value क्या है, mu into m into g into r, यह हो गया, mr square by 2 into alpha, ठीक है, r से r कड़ गया, m से m कड़ गया, तो यह जो value आई, alpha की, वो यहां पर अगर मैं लिखूं, तो alpha is equal to हो जाएगा, यहां से अगर alpha की value लिखूं, तो जाएगा, mu into g, divided by r, multiply by 2, तो यह आगई, alpha की value, ठीक है, यह हमारे पास आगई, alpha की value, अब हम लगाएंगे, rotational motion की, equation of motion, तो हमें initially तो यहां पर कुछ रहा नहीं होगा, बाद में जब इसकी velocity v हो गई, तो यह pure rolling में आगया होगा, ठीक है, जब इसकी velocity v हो गई, तो यह pure rolling में आगया, तो यह हो आगए, v is equal to r omega, पर initially omega 0 रहा होगा, तो मैं यह कह सकता हूँ, omega is equal to 0 plus alpha into time, अब omega की value, अब alpha की value हमारे पास है, यह हो जाएगी 2 mu g by r into t, तो यहां से t अगर हम निकालेंगे, तो t will be equal to omega r by 2 mu into g, तो यह value हमारे पास t किया गई, अब वही t की value हम यहां put करेंगे, v is equal to, omega r की जगा हम v रख देंगे, omega r की जगा हम v रख देंगे, तो अगर मैं वह value यहां put करूँ, तो v will be equal to, यहां पर v naught minus mu into g, into omega r की जगा, मैं v रख दूँ, upon mu g, और यह 2 mu g है, तो mu g से mu g cancel हो जाएगा, और यहां से v naught is equal to, v plus v by 2, यानि के v naught is equal to, 3 v by 2, और यहां से v जो आएगा, तो 2 by 3 v naught, कुछ इस तरह से हम pure rolling के questions को deal कर सकते हैं, यहां पर हमने पूरे solution बनाया, इस तरह से हम पूरे question को solve कर सकते हैं, thank you.